कभी-कभी ऐसा होता है कि अचानक से हमारी पेट में दर्द होने लग जाता है ऐसे में आपको करना क्या चीए दोस्तों अगर आपको अचानक से दर्द होने लग जाता है इसके लिए मैं जो उसदी का आपको इस्तमाल करना है इस उसदी का आपको इस्तमाल करके आप अपने दर्द को बिल्कुल जर्द से कतम कर सकते हैं पांच मिनिट के अंदर में नमस्कार दोस्तों में अपरेम नापर मारोगा हमारी जड़ी बूटी का देशी नुसका में बहुत-बहुत सवागत है दोस्तों आप इससे देख रहे तो जानते भी होंगे अगर नहीं जानते तो मै पेट में दर्द होने लग जाता है अजानक से दर्द होने लग जाता है तो आपको क्या करना चाहिए ऐसे में आपको करना क्या चाहिए दोस्तों अगर आपको अचानक से दर्द होने लग जाता है पेट में आपके या गैस बनने की वज़़ा से दर्द होता या इसी ज्या जो नुस्खा बताने वाला हूं दोस्तों ये गजब का नुस्खा है अगर आप इसका इस्तमाल करते हैं तो 100% मैं गारंडी के साथ कहता हूं कि पास से दस मिनिट के अंदर में आपके पेट का दर्द जो है वो बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएगा चाहे वह गैस की आप को अगरी किशन में आर्म से मिल जाती है और आपको अपने कीशन से लेकर इस की इस आपको लेना क्या है दोस्तों यह जो वह यूदि बता रहा हूं इसको नोट कर लीजिए ओं लिख लिजिए लिए डोस्तों ये बहुत ही गजब का नुसका है यह किसी को भी आप इस निशव ने को दो अप्राय की तरफरड़े से चीर को युजता जाता है तो आपको स्वागर्ण स्वाद की से ऊबर देंस के बाद उसको प्ज़ानीप को सकते हैं प्यात है वहां को यल्या में लोह अग्रेश है उसी का 7 करने के 10-15 मिनिट बाद आपको आपके पेट का दर्द चाहे वो नॉर्मल रहे या बहुत तेजी से पेट का दर्द होता रहे दोस्तों बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएगा आपके पेट का दर्द इस उसदी का इस्तमाल करते हैं दस से 15 मिनिट में आपका पेट का दर्द जो है वो बिल्कुल दीरे दीरे जड़ से खतम हो जाएगा और अगर आपके पेट में मीठा मीठा दर्द डेली होता है तो आप इसका कुछ दिनों तक इस्तमाल कर सकते हैं और आपका अचानक से पेट दर्द हुआ है तो आप एक से दो टाइम मिक्स का इसका इस्त सब्सक्राइब तक वीडियो पहुंच सके और ओभी सवसदी का लाग ले सके दोस्तों फिर मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिए